सतगुरु की साजी निवाजी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. बोलिए सतगुरु माता सुदीक्षा Savinder Hardev ji maharaj की जय। साध संगत जी, जैसा आप सभी को पता है कि हमारा सतहत्तरवां वार्षिक निरंकारी संत समागम बहुत ही नज़दीक आ गया है। अब सतगुरु की कृपा से हमें सेवा के मौके भी सतगुरु देंगे और हम संत समागम में भी सभी जाएंगे और सतगुरु के आशीर्वादों को पाएंगे। देशों विदेशों से, अलग-अलग जगहों से हमें संतों महापुरुषों के दर्शन होंगे। जो भी संत महात्मा वहाँ आएंगे, हम उनके संतों के महापुरुषों के दर्शन करके अपने आप को पावन पवित्र बनाएंगे, उनकी चरण धूलि लेंगे। सतगुरु के हम आशीर्वादों से हम अपनी झोलियां भरेंगे। सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज व निरंकारी राजपिता रमित जी के आशीर्वाद भी हम लेंगे। इनके आशीर्वादों से हम अपनी झोलियां भरेंगे। संत समागम बहुत ही नज़दीक आ गया है। हम सब सतगुरु के बहुत ही शुक्रगुजार हैं कि हम सभी समागम का आनंद लेंगे। सतगुरु के चरणों में यही अरदास है, सच्चे पातशाह सभी समागम में आए और समागम में आकर खुशियों को प्राप्त करें। इस समागम में हम सतगुरु देव से नए वायदे करने आए हैं कि जैसा आप चाहते हैं हम वैसा ही बनकर दिखाएंगे। जिस रास्ते पर आप चलने के लिए कह रहे हैं हम उसी रास्ते पर चलेंगे। परंतु क्या हमने सोचा है कि जो वायदे हमने पहले सतगुरु से किए हैं क्या वह पूरे हो गए हैं? जो रास्ता सतगुरु ने दिखाया है क्या हम उस पर चल रहे हैं? जो चले हैं वे प्रशंसा के पात्र हैं और यदि नहीं चले तो निश्चित रूप से उन पर चलने की बहुत ज़रूरत है। यदि कोई व्यक्ति अपराध करता है तो सीसीटीवी कैमरा उसे रिकॉर्ड कर लेता है, वह अपराधी पकड़ा जाता है, फिर भी कहता है कि मैंने ऐसा नहीं किया, परंतु जब उसे वीडियो रिकॉर्डिंग दिखाई जाती है तो वह कोई उत्तर नहीं दे पाता। इसी तरह यह निराकार सर्वव्यापक है, यह अत्यंत विशाल रूप में फैला हुआ है, यह सब कुछ देख रहा है। तो क्या हमारे कर्म इससे छिपे हुए हैं? बिल्कुल नहीं। कई साल पहले सतगुरु बाबा जी ने समागम में कहा था, भगत होना कोई पहरावों की पहचान नहीं है। एक भगत की मानसिकता होती है, भावना होती है जो प्रेम, करुणा, दया, सब्र, सहनशीलता पर आधारित है। केवल बोलों से कोई भगत नहीं हो जाता कि कोई बहुत अच्छे बोल बोल सकता है, कोई कविताएं कह सकता है, लिख सकता है, गीत बोल सकता है। हम सत्संग भी जाते हैं, गीत कविता भी बोलते हैं, परंतु क्या हमारे अंदर प्रेम, करुणा, दया, सहनशीलता, सब्र, संतोष की मात्रा भरपूर है? अगर ऐसा नहीं है तो इसका उपाय हमें ही ढूंढना होगा। यदि हमें भक्तों की श्रेणी में रहना है, भक्तों की कैटेगरी में रहना है, तो हमें इन बातों को ढूंढना होगा। अगर नहीं रहना तो हमारी अपनी ही कमजोरी को प्रमाणित करेगा, क्योंकि सतगुरु की पूर्ण कृपा तो सब पर हो रही है। यदि हम इन बातों के ऊपर गौर नहीं करेंगे तो यह हम अपना ही जन्म व्यर्थ कर रहे हैं। समागम में हर चेहरा खिला खिला नजर आता है, जैसे सूरज को देखते ही कमल खिल उठता है। इसी प्रकार सतगुरु के दर्शन करके हम सबके चेहरे खिले खिले हो जाते हैं। आइए हम सत्तरवें वार्षिक निरंकारी संत समागम का आनंद लें। अभी से समागम में जाने की हम तैयारियां शुरू कर दें कि हमने समागम में जाना है। साध संगत जी कहते हैं, बहुत दिनों से एक महात्मा अपने विचारों द्वारा बता रहे थे, आदरणीय महात्मा कमल कुमार निरंकारी जी कहते हैं, बहुत दिनों से दास के मन में एक प्रश्न उठता रहता था जिसका हल नहीं मिल पा रहा था। वह यह कि इतने बड़े संत समागम में जहां लाखों की संख्या में श्रद्धालु आते हैं, जिनमें कई तो आला ऑफिसर होते हैं या बहुत बड़े बिजनेसमैन होते हैं, कई इंजीनियर होते हैं, कई डॉक्टर होते हैं, कई सेशन जज होते हैं, तो कई मिलिट्री के ऑफिसर और बड़े-बड़े अमीर घरों के पढ़े लिखे नौजवान भी आते हैं, जिनके घरों में हर प्रकार की फैसिलिटीज के साजो सामान होते हैं। उनके सुविधा भोगी स्वभाव से दास अच्छी तरह से जानकार है, परंतु एक रहस्य बना हुआ था कि इतने लोग यहाँ पर आते हैं और कई एकड़ के इस समागम स्थल पर खुशी-खुशी रहते हैं, जबकि यहाँ सुख सुविधाओं का उस रूप में कुछ अभाव भी होता है। कहीं पर जमीन गीली रह जाती है तो कहीं पूरी तरह धरती समतल भी नहीं होती। मच्छरों आदि की रोकथाम और स्नान और शौचालय आदि की व्यवस्था भी सैकड़ों की संख्या के हिसाब से की जाती है। इतने बड़े लेवल पर लंगर आदि के लिए ज़्यादा चेयर्स टेबल्स का अरेंजमेंट भी नहीं हो पाता। कहने का भाव कि ऐसी व्यवस्था में भी इतनी संख्या में आने वाले लोग कैसे सुख की नींद सो जाते हैं और कैसे अपने आप को इतने बड़े मानव समूह में एडजस्ट कर लेते हैं। जो कुछ मिला वह खा लेते हैं, जहाँ जैसी जगह मिल गई वहीं बिस्तर बिछाकर सो जाते हैं। ये वे सब यह खुशी खुशी कर रहे हैं या एक देखा देखी या लोक लाज के कारण यह एक रहस्य बना हुआ था।
दास कई सालों से संत समागम कर रहा था, कभी भी संत समागम स्किप नहीं किया और सतगुरु की असीम कृपा से गुरु चरणों में रहकर वीडियो कवरेज की सेवा भी मिली हुई है, जिसके बहाने दास को सतगुरु के पास रहकर हर एक्टिविटीज को देखने का अवसर मिलता रहा। हर साल की तरह इस साल भी चौसठवें निरंकारी वार्षिक निरंकारी संत समागम के अवसर पर सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज महीने भर से समागम मैदानों पर सुबह, शाम, दोपहर और रात के समय हर व्यवस्था को बड़ी बारीकी से देखते और इंस्ट्रक्शन भी देते, दिशा निर्देश भी देते, छोटे से छोटे काम को भी बहुत ध्यान से, गहराई से देखते। पिछले से पिछले समागम में तो एक और नज़ारा भी देखने को मिला। संत समागम की पूरी तैयारियां हो चुकी थी, सब कुछ पूरी तरह से निखर चुका था। अगला दिन समागम का था, परंतु एक प्रॉब्लम सामने आ गई। वह यह है कि जिस स्टेज पर त्रिवेणी ने बैठना होता है, उस स्टेज के ऊपर जो पंडाल बनता है वह काफ़ी मेहनत से और वाटरप्रूफ तरीके से बनाया जाता है। अब की बार यह पंडाल ठीक ढंग से नहीं बन पाया और कुछ तिरछा सा दिख रहा था, जिससे मंडल के प्रबंधक खुश नहीं थे। काम करवाने वाले ठेकेदार को बुलाकर जब बताया गया तो उन्होंने हाथ जोड़ दिए कि अब मैं कुछ नहीं कर सकता, कल समागम है और आज अगर मैंने इन जो कि सैकड़ों बलियों का ढांचा है गलती से छेड़ दिया तो मैं कल तक तो क्या चार दिन में भी इसे नहीं बना पाऊंगा, इसलिए मुझे माफ़ करें। यह सुनकर प्रबंधक भी लाचार हो गए। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज जब समागम ग्राउंड का निरीक्षण करने करते हुए मुख्य मेन स्टेज की ओर आए, सारे प्रबंधक और ठेकेदार भी वहीं थे। जब प्रबंधकों ने सतगुरु बाबा जी को पंडाल के उस कमजोर पक्ष से अवगत कराया तो वाकई ही महसूस करने जैसी बातें थी। थोड़ी देर देखने के बाद सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने ठेकेदार को बुलाने के लिए कहा। ठेकेदार सज्जन वही थे, बाबा जी के पास हाथ जोड़ते हुए आ गए। बाबा जी ठेकेदार को ऊपर की तरफ इशारा करते हुए धीरे से कुछ बता रहे थे। ठेकेदार सज्जन सुन भी रहे थे और समझ भी रहे थे। जब सतगुरु बाबा जी ने अपनी सलाह दी कि यदि आप इस तरह से काम करेंगे तो ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी और ना ही ज़्यादा समय लगेगा, सिर्फ आठ दस बलियों को निकालने से यह काम ठीक हो जाएगा।
यह आइडिया सुनकर ठेकेदार एकदम से एग्री हो गया, सहमत हो गया और मुस्कुराते हुए कहने लगा, बाबा जी यह काम तो बिल्कुल रातों रात हो जाएगा जो आपने बताया है, यह तो मेरे दिमाग में आया ही नहीं। यह कहकर नमस्कार की और अगले दिन वह सुंदर रूप में मेन मेन स्टेज बनकर तैयार हुआ। साथ रहते हुए दास अक्सर देखता और तब तक तो दास की हैरानी का ठिकाना ही नहीं रहता था जब सतगुरु बाबा जी स्वयं टॉयलेट वाली व्यवस्थाओं तक पहुंचकर खड़े हो जाते और देख रहे होते कि बैठने वालों को जगह की कमी तो नहीं पड़ेगी। इतना ही नहीं, संतों के लिए रिहायशी टेंटों के स्थान, लंगर स्थान, पार्किंग स्थान और कभी एक नंबर ग्राउंड तो कभी दो नंबर ग्राउंड, कभी तीन, चार या पाँच नंबर ग्राउंड पर जाना लगा ही रहता। सतगुरु बाबा जी का डेली का यह रूटीन बना रहता और देर रात तक बाबा जी हर स्थान को देखते रहते। सहज में ही एक दिन यह ध्यान आया कि जिस स्थान पर सतगुरु की पावन रज पड़ती हो और जहाँ वे चप्पे चप्पे पर पावन चरण डालकर अपने भक्तों के लिए सुख सुविधाओं की व्यवस्था कर रहे हों, तो उस स्थान पर सुख चैन की नींद नहीं आएगी तो भला फिर और कहाँ आएगी। यह बात ध्यान में आते ही दास के मन में कई सालों से चल रही हलचल खत्म हो गई और भ्रम भी पल में ही समाप्त हो गए। सतगुरु के परोपकारी स्वभाव और भगत वत्सलता के कारण यह कहना सही है कि मेरे सतगुरु तुझको लाखों प्रणाम। आज सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज भी दिन रात सत्य के प्रचार में लगे हुए हैं। अपने सुख आराम की परवाह न करते हुए हम सबका ध्यान रख रहे हैं। सतगुरु माता जी के चरणों में यही अरदास करते हैं कि सच्चे पातशाह जैसा आप जी हमसे चाहते हैं हम वैसे ही कर्म करते चले जाएं और आप जी को हम खुश कर पाएं। आप जी की रहमतें तो दिन रात हम पर बरस रही हैं। सच्चे पातशाह इसी तरह आप हर एक जीव पर अपनी रहमतें बरसाते रहना। सबका भला करो करतार, मेरी मांग है दातार। हे मेरे दातार सच्चे पातशाह, सभी का भला, सभी को ब्रह्म ज्ञान से जोड़ना। आप जी कृपा के सागर हो, आप जी समर्थ हो, घट घट वासी हो, सब कुछ कर सकते हो। जो भी आप जी को जिसके लिए भी सही जो लगता है सो सो ही देना। हम कुछ नहीं जानते हमारे लिए क्या अच्छा है क्या बुरा है। है जानी जानदाता, आप सब कुछ जानते हो।
आप जी को सब पता है, बस हम तो आप जी के चरणों में बैठकर ये भक्ति का दान मांगते हैं। भक्ति दे दो सभी को बख्शनहार सतगुरु माता जी, हम सब बैठे हैं झोलियां पसार सतगुरु माता जी। साध संगत जी, ये जो दासी ने विचार किए हैं, विचार करते हुए बहुत सी गलतियां भी हुई होंगी, उन गलतियों के लिए आप जी दासी को क्षमा कर देना और आगे के लिए सुमत बख्शना। सबके भले की कामना करते हुए दासी सिमरन करवाएगी, सभी ने सिमरन में साथ देना है जी। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। सब दे घर तो दुख भुख नसे, तेरी रहमत घर घर वसे। कर दे मेहर दातिया, जोड़ा हथ करा अरजोई, तेरे दर ते थोड़ न कोई, कर दे मेहर दातिया। साध संगत जी प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.